Hello guys, welcome to this amazing late night market analysis video. I daily make uh, analysis videos Hindi में भी और इंग्लिश में भी। इंग्लिश वीडियो जिनको चाहिए market analysis का Telegram की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, उसमें जाके देख लीजिए। तो डेली market analysis मैं बनाता हूँ from Sunday till Thursday. Friday and Saturday कुछ इनोवेटिव और नया रहता है, लाइक penny stocks के बारे में कुछ डिस्कवर करना, कोई नया स्टॉक लाना या फिर कुछ इन्वेस्टमेंट आइडिया, स्ट्रैटेजी वगैरह कुछ देना। तो इस वीडियो में I will be giving you guys a penny stock. एक penny stock मुझे मिला है जिसको मैंने ट्रेड करा, एंट्री ले ली है एंड कुछ सर्टेन टारगेट्स हैं उनके बारे में बात करेंगे क्यों एंट्री ली है। तो वीकली टाइम फ्रेम पे चलते हैं। सबसे पहले वीडियो स्मॉल होगा बट काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होगा। तो मुझे क्या दिखा कि यहाँ से एक ट्रेंड लाइन जा रही है इस तरीके से, जिसको ये कॉन्स्टेंटली फॉलो कर रहा है। Two times resistance, third time resistance और ब्रेकआउट। ब्रेकआउट के बाद क्या होता है, ये लाइन सपोर्ट की तरह एक्ट करेगी। और देखो लास्ट टाइम इस लाइन के नीचे निकला स्टॉक और फिर उसके ऊपर इम्पैक्ट देखो कितना स्ट्रांगली आया, ठीक है। तो एक ह्यूज इम्पैक्ट से मार्केट जो है वापस टर्न करती है स्टॉक की, ठीक है। मंथली टाइम फ्रेम पे चलते हैं। तो मंथली टाइम फ्रेम पे हमें दिख रहा है कि ये स्टॉक जो है एक बहुत ऊपर के लेवल से गिरा, ठीक है, और कंसोलिडेट हो रहा है नीचे के लेवल्स पे। अब मैं अगर यहाँ पे देखूँ तो ये एक अच्छा रेजिस्टेंस जोन है, ठीक है, ये एक अच्छा रेजिस्टेंस है मंथली टाइम फ्रेम्स पे। इसके ऊपर क्लोजिंग नहीं मिलती है मंथली टाइम फ्रेम पे। अब डेली टाइम फ्रेम पे दोबारा चलते हैं। तो डेली टाइम फ्रेम पे मुझे क्या दिख रहा है कि स्टॉक जो है इतना गिर नहीं रहा है। ये ध्यान देना, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जब ये गिरता है तो इंस्टेंटली एक अच्छे लेवल पे दोबारा आ जाता है, फिर ये जब गिरता है फिर एक ये अच्छे लेवल पे, एक अच्छे एंगल पे दोबारा ऊपर उठ जाता है। एंड इस बार जब गिरा है तो ये काफ़ी स्पीडली ऊपर जा रहा है अभी और एक अच्छी कैंडल इसने बना दी है ऑलरेडी यहाँ पे। तो हमें क्या देखना है, हमें देखना है कि किस तरीके से हम इसमें एंट्री ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ से एक ट्रेंड लाइन बनाने की कोशिश करी इस तरीके से एंड ये एक ट्रेंड लाइन बनती है। अगर ध्यान से देखें तो कल इस ट्रेंड लाइन को यहाँ से रेजिस्टेंस मिला था इसी जगह से, और ये स्टॉक ऊपर निकलने की कोशिश कर रहा था, बट लास्ट सेशन में एज you all know कि निफ्टी कितना ज़्यादा गिर गई थी, तो ये स्टॉक भी बीरिश फॉर्मेट में गिरा। उससे पहले भी निफ्टी बीरिश थी, बस ये स्टॉक जो है आपका अच्छी क्लोजिंग के साथ सेवन परसेंट की क्लोजिंग के साथ बंद हुआ था। कल जब इतनी बीरिश मार्केट हुई तब फाइनली ये क्लोजिंग डाउन हुई। आज गैप अप क्लोजिंग हुई, पहली बात, फर्स्ट चीज़ गैप अप ओपनिंग हुई, उसके बाद कैंडल मोमेंटम भी बहुत अच्छा था इन दी लास्ट आवर्स, ठीक है। तो और वो काफ़ी अच्छा वॉल्यूम्स भी था। तो अगर पॉजिटिव खुलती है अपनी मार्केट तो this could be a amazing stock, ठीक है। करंट मार्केट प्राइसेस से एंट्री, ठीक है। And target number one will be this level. ये अपना टारगेट नंबर वन होगा क्योंकि ये टॉप का लेवल है, तो यही अपना टारगेट नंबर वन होगा। अब अगर ध्यान से देखें तो एक और स्ट्रक्चर बन रहा है इसमें, वीकली टाइम फ्रेम पे चलते हैं। तो वीकली टाइम फ्रेम पे दिख रहा है मुझे कि इस तरीके से अगर मैं बनाऊँ तो ये ब्रॉडनिंग पैटर्न का भी फॉर्मेशन दे रहा है इस तरीके से। देखो ये एक ब्रॉडनिंग पैटर्न का फॉर्मेशन ऐसे दे रहा है। अगर यहाँ से मैं एक ट्रेंड लाइन बनाऊँ इस तरीके से, काउंटर ट्रेंड लाइन बनाऊँ, तो इस काउंटर ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हो गया। इसके देखो इस लाइन के ऊपर एक भी वीक पे, वीक में एक बार भी इस लाइन के ऊपर क्लोजिंग नहीं मिली है। रेड कैंडल की ओपनिंग ज़रूर हुई है बट क्लोजिंग नीचे हुई है, नीचे हुई है, and finally it is able to break it up. तो मुझे लगता है कि 72 तक के टारगेट्स इसमें अचीव हो सकते हैं। अब लेट्स इमेजिन कि अचीव हो गए, उसके बाद क्या होगा? तो गेम वहीं से स्टार्ट होता है कि एंटिसिपेशन है इस ट्रेड में। तो ये क्या है आपका यू और ये क्या है आपका वी। तो इसको हम कप ब्रेकआउट बोल सकते हैं, डबल बॉटम ब्रेकआउट बोल सकते हैं, जो आपको बोलना है बोलिए, ठीक है। बट प्रोजेक्शन इतना है, ठीक है। अगर, अगर एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट मिलता है इस लेवल्स के ऊपर, इन लेवल्स के ऊपर एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट मिलता है, तो अगेन ये स्टॉक जो है आईपीओ डेज, जहाँ पे इसका आईपीओ लॉन्च हुआ था, उन लेवल्स तक अचीव हो सकते हैं टारगेट्स। अब अगर मैं एक फिबोनाची बनाऊं टॉप से लेके बॉटम तक, एक एक्सटेंशन बनाऊं फिबोनाची का, तो दिखाई देगा कि ये 50% है। दैट्स वाई इसको टारगेट 1 रखा है, क्योंकि ये 50% ऑफ द बियरिश मूव है, मतलब कि मार्केट अगर इसके ऊपर निकलती है तो बुलिश होने के चांसेस ज़्यादा है। बट बहुत बार क्या होता है कि 60% मूव से भी टर्न आउट हो जाती हैं चीज़ें, क्योंकि वो एक गोल्डन रेशियो होता है फिबोनाची का। तो क्या कर सकते हैं, तो हम लोग टारगेट 2 रख सकते हैं 60% का, फिर टारगेट 3 हमारा एकदम टॉप लेवल होगा ये, और फिर टारगेट 3 ऑफ कोर्स 0.7 फिब रख सकते हैं, और ये हमारा लास्ट टारगेट। तो ये बहुत लॉन्ग टर्म, ये तीनों टारगेट्स जो है आपके बहुत लॉन्ग टर्म बेसिस पे हो जाएंगे, लॉन्ग टर्म बेसिस। और स्मॉल टर्म के बेसिस पे आपका टारगेट नंबर 1 ये होगा, स्मॉल टर्म। इस तरीके से ट्रेड को प्लान कर सकते हो आप, ठीक है। तो इसीलिए ये ट्रेड मुझे काफ़ी इनोवेटिव और अच्छी लगी, क्योंकि डेली, वीकली और सारे टाइम पे ग्राफ्स जो है इसके बहुत ही परफेक्टली है, वेल सेटल्ड है, और जो प्रोजेक्शन आ रहा है वो एग्जैक्टली उस रेजिस्टेंस पे आ रहा है जो टॉप पे है। तो इस स्टॉक को अपने आप रडार पे रख सकते हो, ठीक है। बॉटम से अगर देखा जाए तो जो फर्स्ट टारगेट है आपका हॉरिजॉन्टल लेवल का, ठीक है, वो आपका 30% का है, और जो टॉप लेवल्स का है यहाँ पे 87 का, वो आपका करंट करंट मार्केट प्राइस से आपका 50% का है। उसके बाद आपका 88% का टारगेट है, लास्ट टारगेट 120% है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया डेफिनेटली इस वीडियो को शेयर करिए with those who want the education in stock market, and link is given in the description of my video. Link description में स्क्रॉल करो और डिस्क्रिप्शन में Telegram को ज़रूर फॉलो करो, वहाँ पे you can ask me any doubts, ठीक है। और इंग्लिश एनालिसिस जो कि मैं डेली डालता हूँ उसके साथ, वो भी आपको मिलेगा। निफ्टी, बैंक निफ्टी सब एनालाइज करते हैं हम लोग, जो नए लोग हो। Thank you so much for coming, aiming for 65 likes in this video. Thank you so much, will meet you in the next video जो कि होगा कल, ठीक है। और हिंडाल्को का एनालिसिस देखना है तो वो थोड़ा सा एनालिसिस मैंने डाल रखा है दूसरे वाले वीडियो में, उसको देख लेना, और कोई इशू हो तो डेफिनेटली मुझसे पूछना उसके बारे में। Okay, meet you in the next video. Thank you so much.